Hello guys, welcome to my channel study structure. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे biofuels के बारे में कि biofuels होता क्या है, ये किस तरह से यूज़ होता है एंड इंडिया के अंदर इसके लिए पॉलिसी क्या है एंड इंडिया के अंदर ये किस तरह से यूज़ होता है, वर्ल्ड के अंदर biofuel का स्टेटस क्या है, ये सब चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। ये एक इन्वायरमेंट से रिलेटेड टॉपिक है तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। UPSC के प्रीलिम्स के अंदर भी ये टॉपिक पूछा गया है, इसका क्वेश्चन एक आया है upsC के प्रीलिम्स के अंदर। एंड एनटीपीसी SSC SSC के लिए भी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड एनटीपीसी से related other video, syllabus and exam pattern, आप मेरे एग्ज़ाम पैटर्न की वीडियो मेरे चैनल पे देख सकते हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। तो, तो इन वीडियोस को आप जरूर देखिए, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। What is biofuels? Biofuel क्या होता है? जो आपका बायोमास से ड्राइव करा जाता है। बायोमास जो प्लांट हो गया या एल्गी मटीरियल, एनिमल वेस्ट हो गया, एनिमल वेस्ट जैसे काउंडंग केक या उपला जिसे बोलते हैं, उससे हम biofuel बना सकते हैं। अब biofuel use कैसे होता है? biofuel ऐसे ही नहीं कि आपने मतलब उसका एक प्रोसेस होता है उसे बनाने का, वो आगे डिस्कस करेंगे हम। तो इसमें आपको सिंपली बता देता हूँ कि biofuel use किस तरह से होगा। जैसे B100 है, B100 का मतलब क्या? प्योर biodiesel, मतलब जो biofuel आपने बनाया, जो biodiesel है वो प्योर हंड्रेड परसेंट है वो, ओके। लेकिन B2 है, अभी B2 क्या है? Two percent biodiesel, ninety eight percent petroleum diesel. Two percent तो जो बायोमास से biodiesel बनाया वो है, और नाइन्टी एट परसेंट आपका petroleum diesel है जो पेट्रोल पंप पे मिलता है, ओके। वो फॉसिल डीजल भी बोलते हैं इसे, जो नाइन्टी एट परसेंट होता है उसके अंदर। अब B5 के अंदर सिमिलरली क्या होगा? फाइव परसेंट biodiesel होगा, नाइन्टी फाइव परसेंट आपका petroleum diesel होगा। जो biodiesel है वो बायोमास से बनेगा और जो नाइन्टी फाइव परसेंट जो petroleum diesel है वो फॉसिल डीजल है। B20 आपका, अ, ट्वेंटी परसेंट आपका biodiesel होगा, एट्टी परसेंट petroleum diesel होगा, ओके। हंड्रेड परसेंट बता चुका हूँ। Biodiesel क्या करता है? सेवरल कंट्री का हेल्प करिए। क्यों, क्या हेल्प करी है इसने? कि वो डिपेंडेंस थी किसके ऊपर? फॉरेन ऑयल रिजर्व के ऊपर। जैसे जो ऑयल ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज होती है, कुछ ही कंट्रीज हैं जो ऑयल प्रोड्यूस कर पाती हैं क्योंकि उनके पास, अ, तेल की खाने हैं, तो उसमें से तेल निकालते हैं, तो वो कुछ ही कंट्रीज़ के पास है, सब कंट्रीज़ के पास नहीं है। तो जो अदर कंट्री है वो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री पे डिपेंड है फॉर ऑयल, ठीक है, जो fuel है उसके लिए डिपेंडेंट है उन कंट्रीज़ पे। तो वो क्या करती हैं, वो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस कर सकती हैं biodiesel को और अपनी डिपेंडेंसी ख़त्म कर सकती हैं।
अपनी डिपेंडेंसी ख़त्म कर सकती है, अपने ही कंट्री के अंदर biodiesel बना देगी तो फिर उनको ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री से, जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री होती है, ओके, उनसे fuel खरीदना नहीं पड़ेगा, उनके ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा fuel के लिए। Okay, can be used in any diesel engine, और जो biofuel है वो किसी भी डीजल इंजन के अंदर यूज़ करा जा सकता है विद लिटल और नो मॉडिफिकेशन, कि उस इंजन के अंदर थोड़ी सी मॉडिफिकेशन या मॉडिफिकेशन ना भी करें तो भी यूज़ कर सकते हैं। Okay, next, why biofuels. Okay, biofuel ही क्यों, अदर भी तो फ्यूल्स हैं लेकिन biofuel ही क्यों? पहले तो हम, अ, जो कन्वेंशनल सोर्स है हमारे फॉसिल fuel, उनके, उनके बारे में देखते हैं कि उनके बारे में क्या है। जो फॉसिल फ्यूल्स है वो मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है फॉर एवरी कंट्री। जितनी भी कंट्री है उनके लिए सब, सब कंट्री फॉसिल fuel use करती है अपनी एनर्जी डिमांड पूरी करने के लिए। तो उसको प्रिडिक्ट करा गया कि 40 साल में जो फॉसिल fuel है वो सारा ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है फॉसिल fuel कितना यूज़ हो रहा है। अब फॉसिल fuel जितना यूज़ होगा उतनी जल्दी वो ख़त्म होता जाएगा। तो 40 साल ही है जितना वो चलेगा, क्योंकि नए vehicles, number of vehicle increase होते जा रहे हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर, तो उस वजह से फॉसिल fuel ख़त्म होता जा रहा है। इन, दूसरा पॉइंट क्या है, increasing of fossil fuel price. अब देखो फॉसिल फ्यूल्स का प्राइस तो बढ़ेगा बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि उनकी डिमांड बढ़ रही है। डिमांड तो बढ़ेगी क्योंकि जितनी भी एनर्जी की डिमांड है वो फॉसिल fuel पूरी कर रहा है, और हम नए नए इन्वेंशन होते जा रहे हैं, तो उसके अंदर जो एनर्जी की डिमांड है वो किससे पूरी हो रही है? फॉसिल fuel से ही हो रही है। जितने भी व्हीकल होते हैं सब में फॉसिल fuel लगता है। आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, इलेक्ट्रिसिटी के अंदर कोल यूज़ होता है, कोल क्या फॉसिल fuel है, तो डिमांड कहाँ से पूरी हो रही है? फॉसिल fuel से। तो उनका प्राइस भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि प्राइस किस लिए बढ़ेगा? क्योंकि उनकी जो स्टोरेज है वो ख़त्म हो रही है। अब कोई भी कुछ भी मतलब कम होगा तो उसका प्राइस क्या होगा? बढ़ेगा। इसी तरीके से होता है। थर्ड पॉइंट क्या है? ग्रीन हाउस गैसेस। अब जब फॉसिल fuel जलता है तो उसके अंदर ग्रीन हाउस गैस निकलती है, सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, तो उससे क्या होता है? क्लाइमेट चेंज होता है, इन्वायरमेंट गर्म होता जाएगा। ओके, तो वो एक हार्मफुल है। ओके, ये एक हार्मफुल इफेक्ट है इन्वायरमेंट पे फॉसिल fuel का। Dependency on oil producing country for fuel, ये, ये जो पॉइंट हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो अदर कंट्रीज़ हैं वो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री पे डिपेंडेंट है फॉर fuel, fuel के लिए वो डिपेंडेंट रहेगी उन पे जब तक वो खुद, आ, मतलब खुद, आ, कोई अल्टरनेट fuel डिस्कवर नहीं कर लेती। तो एक biofuel एक अच्छा ऑप्शन है। अब biofuel ही क्यों, ये चीज़ तो हम डिस्कस कर चुके हैं और अदर भी चीज़ें डिस्कस करते हैं जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि biofuel क्यों, क्योंकि अदर भी other alternative source of energy भी है, सोलर है, जियोथर्मल है, तो वो क्यों नहीं यूज़ कर सकते हम, क्योंकि वो लिमिटेड है। वो लिमिटेड क्यों है वो यहाँ पे देखते हैं।
Different from other type of alternative energy, जैसे बैटरी, बैटरी की जो एनर्जी है, बैटरी क्या होती है, इसको इक्विपमेंट लगता है बनाने के अंदर और ये कॉम्प्लिकेटेड है, ईजिली नहीं बन जाता, ठीक है, और एक्सपेंसिव है। जितना इसको कॉस्ट बनाने में लगता उतना ये एनर्जी प्रोड्यूस नहीं कर पाती, मतलब ज़्यादा, ज़्यादा एनर्जी हमें नहीं दे पाती, क्योंकि हमें क्या चाहिए कि हम उस पर थोड़ा सा कॉस्ट लगाए लेकिन हमें एनर्जी ज़्यादा मिले। Okay, coal that has a billion tons ton dangerous carbon. अब कोल है, कोल एक सोर्स है, कौन सा सोर्स है, फॉसिल, फॉसिल फ्यूल है एक, ठीक है, जीवाश्म ईंधन है। अब जीवाश्म ईंधन या फॉसिल फ्यूल के अंदर क्या होता है कि इसको जब जलाएंगे तो मेन सोर्स फॉसिल फ्यूल के अंदर क्या होता है, कार्बन ही होता है। अब कार्बन जलेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल होगी, ठीक है। तो बिलियन टन्स ऑफ कार्बन ये इमिट कर सकता है अगर हम फॉसिल फ्यूल को जलाएं तो। इतना फॉसिल फ्यूल है हमारे पास, अगर उसको जलेगा तो वो इतना कार्बन एटमॉस्फेयर के अंदर जमा कर देगा, तो डेंजरस है। नॉन रिन्यूएबल सोर्स, अब जैसे नॉन रिन्यूएबल सोर्स है हमारा एक नेचुरल गैस, जैसे सीएनजी, एलपीजी वगैरह होगी, तो इनके लिए कैपिटल, हाई कैपिटल चाहिए इनको स्टोर वगैरह करने के लिए। आपने देखा होगा गैस को इस तरह से स्टोर नहीं कर सकते, गैस को स्टोर करने के लिए जो एलपीजी गैस वगैरह उसके लिए <clears throat> अलग से यूनिट्स बनाई जाती है, तो वो बहुत कॉस्टली होती है। Geothermal that not so simple, geothermal energy है, क्या होती है जियोथर्मल एनर्जी, मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए आप कि जियोथर्मल एनर्जी होती क्या है। ये सिंपल नहीं होती, वेरी एक्सपेंसिव होती है। इसको जो हम एनर्जी, एनर्जी ड्राइव करेंगे, जहाँ पे ये एनर्जी मिलेगी और उससे हम एनर्जी ड्राइव करेंगे और किसी और एनर्जी है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है जिसको, जिसमें हम इसको कन्वर्ट करते हैं, तो वो हमारे लिए बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा। जियोथर्मल एनर्जी को ड्राइव करना आसान नहीं होता क्योंकि बहुत मुश्किल होता है। सोलर सोलर एनर्जी है, even though it is free, free of cost है, सनलाइट है, आ रही है, इससे एनर्जी बना सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है नीड एक्सपेंसिव कॉस्ट। आपने टेंथ में पढ़ा होगा, एनसीईआरटी के अंदर है कि जब सोलर सेल बनता है तो सोलर सेल में जो वायरिंग यूज़ होती है वो सिल्वर की होती है, यानी चांदी की वायरिंग यूज़ होती है, तो ये एक्सपेंसिव होगी। तो सोलर सेल भी आपका एक्सपेंसिव हो जाएगा, फ्री तो है लेकिन जो उसका कन्वर्ट करेंगे हम एनर्जी के अंदर, उसको इलेक्ट्रिक एनर्जी में, वो हमें बहुत कॉस्टली पड़ जाता है। बायोमास, अब बायोमास जो biofuel के रिसोर्सेज है वो क्या है, एक, एक ही वन, ये only one renewable energy source है, एक ही ऐसा सोर्स है जो जिसके पास बहुत पोटेंशियल है, बहुत ताकत है कि वो रिप्लेस कर सके, बहुत उसके अंदर एक ऑप्शन, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मतलब वो एक अल्टरनेट, अल्टरनेट ऑप्शन देता है कि वो रिप्लेस कर सके किसको, फॉसिल फ्यूल को।
क्योंकि बायोमास हमारे पास बहुत ज़्यादा है, हमारे पास कॉर्न है, हमारे पास कितने सारे क्रॉप्स हैं, उनके रेजिड्यू, जितने भी फसल होती है उनकी, जितने भी बचे हुए हिस्से होते हैं, जितने भी खरपतवार, इनसे हम क्या बना सकते हैं, biofuels बना सकते हैं। तो ये बहुत हेल्पफुल है। अदर सोलार है, जैसे अब ये जो हमारे अल्टरनेट सोर्स है, क्या हो गया, सोलार हो गया, विंड हो गया, ठीक है, रिन्यूएबल सोर्स है ये सारी। वाटर हो गया, हाइडल एनर्जी से बोलते हैं, जो बांध बना के हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। आपने सुना होगा काफ़ी सारे डैम हैं इंडिया के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। जियोथर्मल हो गया, न्यूक्लियर एनर्जी हो गया। Will be easy only convert converted to electrical energy. अगर ये सारी एनर्जी हम इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करके ही यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे आप देखिए बाइक है, बाइक के अंदर तो पेट्रोल यूज़ होता है, लेकिन बाइक इलेक्ट्रिक भी आती है, लेकिन इलेक्ट्रिक बाइक के अंदर टॉर्क उतना नहीं होता, उतनी पावर नहीं होती उसके अंदर। तो उसके लिए हमें क्या एक ऐसा अल्टरनेट सोर्स ऑफ fuel चाहिए जो सेम पावर के साथ चल, चल सके। इलेक्ट्रिक व्हीकल जो होते हैं उनके अंदर इतनी पावर नहीं होती। Okay, next, how is biofuel made? Generally use chemical reaction. Chemical reaction के थ्रू बनाया जाता है, फर्मेंटेशन होता है, हीट यूज़ करते हैं ब्रेक डाउन करने के लिए। जो इनके अंदर कॉम्प्लेक्स मटेरियल होगा उसको ब्रेक डाउन करेंगे तभी तो हमारे को एक fuel मिलेगा। तो वो कॉम्प्लेक्स मटेरियल स्टार्च हो गया आपका, ठीक है, शुगर हो गया, अदर मॉलिक्यूल्स इन प्लांट हो गया, रिजल्टिंग जो प्रोडक्ट आया अब उसको ब्रेक डाउन कर दिया, सारे जो ऑर्गेनिक वो उसके अंदर ऑर्गेनिक मटेरियल थे, जो कॉम्प्लेक्स मटेरियल थे, उनको ब्रेक डाउन करने के बाद क्या हुआ, को तोड़ने के बाद एक रिफाइंड रिफाइंड हमारा एक, एक जो ऑयल बना उसको क्या करेंगे हम, रिफाइन करेंगे। रिफाइन करने के बाद हमारा क्या आएगा, एक biodiesel बन जाएगा, उसको हम व्हीकल में यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रॉप आया, सनफ्लावर दिखा रखा है यहाँ पे, ऑयल सीड आए, उसके बाद क्रूड ऑयल बनाया उसका हमने, फिर उसको रिफाइन करा, फिर उसके अंदर अल्कोहल मिक्स करा, जो मैंने आपको बता चुका हूँ कि B2 B5 तरीके से उसको मिक्स करा जाएगा, ब्लेंड करा जाएगा, ब्लेंड करने के बाद वो biodiesel बन जाएगा। उसके बाद हम व्हीकल के अंदर यूज़ कर सकते हैं। व्हीकल के अंदर सी ओ टू इमिट होगी और आपको पता है फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण जो होता है उसके अंदर सी ओ टू यूज़ हो, होती है, ठीक है। तो ये साइकिल इस तरह से चलती रहती है। Next, national policy on biofuels. हमारी जो नेशनल पॉलिसी है इंडिया की वो biofuels पे क्या है, 2018 में आई थी, याद रखना आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। इंट्रोड्यूस इन ईयर ऑफ 2009 में इंट्रोड्यूस हुई थी, लेकिन जो करंट एडिशन चल रहा है वो अप्रूव कब, अप्रूव कब करा था कैबिनेट ने? 2018 में। This policy, the policy is aimed, इस पॉलिसी का एम क्या है, इंडिकेटिव टारगेट क्या है इसका, अचीविंग 20% ब्लेंडिंग ऑफ biofuels, मतलब 20% ब्लेंडिंग ऑफ biofuels होएगा, जैसे आपको उसमें बताया B20 यानी with fossil based fuel by 2030, यानी 2030 तक 20% ब्लेंडिंग ऑफ biofuels बन जाएगा, मतलब 20% तो आपका biofuel होगा और प्लस 80% जो आपका कन्वेंशनल डीजल या पेट्रोल होगा उसके अंदर। ओके, और वो टारगेट कब तक अचीव करना है, 2030 तक। ये एक इंडिकेटिव टारगेट है। ओके, एमएनआरई, एमएनआरई जो हमारी ये रिन्यूएबल एनर्जी की मिनिस्ट्री है, उस, इसने एक इंडिकेटिव टारगेट सेट करा 20% of blending ethanol in petrol and 5% blending of biodiesel in diesel, biodiesel in diesel to achieve by 2030। Okay, 20% blending करेंगे पेट्रोल के अंदर और 5% ब्लेंडिंग करेंगे डीजल के अंदर, और ये टारगेट अचीव करेंगे 2030 तक। और पॉलिसी के अंदर कुछ पॉइंट्स भी है तो उनको डिस्कस कर लेते हैं। फीड स्टॉक अवेले-, ये अवेलेबिलिटी, तो फीड स्टॉक को अवेलेबल होना चाहिए, जिससे हम मटेरियल से, जिस रॉ मटेरियल से biofuel बनाएंगे वो अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। और उसका डेवलपमेंट और उसको कितना ज-, और ज़्यादा कैसे करें। Blending and bio refinery programme, अब उस-, जो ये ब्लेंडिंग करेंगे 20% 5% और इसकी रिफाइनरी बनाएंगे, वो उसके लिए भी प्रोग्राम चाहिए हमें। प्रोग्राम मतलब उसके लिए एक पॉलिसी चाहिए, वो भी होगी इसके अंदर। Finance, storage and distribution infrastructure for biofuels, storage होना चाहिए, फाइनेंस मतलब पैसा चाहिए किस लिए, स्टोरेज और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, मतलब उसके लिए गोडाउन चाहिए, कुछ भी जो स्टोर करने के लिए उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी चाहिए, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा, रिसर्च करना पड़ेगा, रिसर्च करके डेवलप करेंगे उसको, ठीक है। क्वालिटी स्टैंडर्ड सेम होना चाहिए हर बार, ये नहीं कि एक बार क्वालिटी अलग आ रही है दूसरी बार क्वालिटी अलग आ रही है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, क्वालिटी सेम होनी चाहिए। ओके, कि ये नहीं कि व्हीकल में कोई दिक्कत कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो क्वालिटी स्टैंडर्ड सेम होना चाहिए। Distribution and marketing of biofuels, तो डिस्ट्रीब्यूशन भी प्रॉपर होना चाहिए, इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए पूरे कंट्री के अंदर, ये कहीं स्टेट वगैरह से स्टार्ट होगा लेकिन पूरी कंट्री के अंदर थ्रू आउट जहाँ पे भी डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, हर जगह मिलना चाहिए, अवेलेबिलिटी होनी चाहिए इसकी, ये नहीं कि ख़त्म हो गया। मार्केटिंग ऑफ biofuels, मार्केटिंग भी होगी biofuels, लोगों को समझाया जाएगा biofuel क्यों यूज़ करें, इन्वायरमेंट के लिए क्यों हेल्पफुल है ये, तो ये सब चीज़ें उनको समझाई जाएगी। प्राइसिंग ऑफ biofuels, जो प्राइस है biofuel के वो भी वो भी सर्टेन रखे जाएंगे कि वो भी एक मतलब प्राइस भी होना चाहिए, एक अफोर्डेबल प्राइस होना चाहिए, इस तरीके से।
प्राइस रखे जाएंगे उसके, प्राइसिंग भी होगी biofuel की। इस पॉलिसी के अंदर ये सब चीज़ें बताई हुई है, ये आपको गवर्नमेंट की साइट पे भी मिल जाएगी। ठीक है, पूरी पॉलिसी दे रखी है, पीडीएफ है। अब ये biofuel इंडिया के अंदर कैसे होता है, 1G, 2G, 3G। अब 1G, 2G, 3G का मतलब क्या है? 1G biofuels जो एडिबल होते हैं, जो खाए जा सकते हैं, जो मोलासिस हो गया आपके, sugar containing material like sugar cane हो गया, गन्ना, शुगर बीट हो गया आपका, ठीक है, चुकंदर। स्टार्च कंटेनिंग मटेरियल हो गया, कॉर्न, रूटन पोटैटो, मक्का, आलू, इस तरीके से। एडिबल ऑयल सीड, जिस ऑयल सीड्स को हम खा सकते हैं, जैसे मस्टर्ड हो गया। 2G biofuels non edible sources होते हैं, ठीक है, जिसको हम खा नहीं सकते। नॉन एडिबल ऑयल सीड्स हो गए हमारे, जिस सीड्स को हम खा नहीं जा सकते। और यूज्ड कुकिंग ऑयल हो गया, जो कुक करने के लिए ऑयल यूज़ होता है, उसका कोई मतलब ऑयल बच गया तो वो यूज्ड कुकिंग ऑयल हो गया आपका। एग्रीकल्चर रेजिड्यू, जो एग्रीकल्चर जैसे, अ, गेहूं निकाल दिया लेकिन गेहूं का प्लांट तो बच जाता है, तो वो बचा हुआ प्लांट हो गया, ठीक है। राइस स्ट्रॉ हो गया, ऐसे राइस स्ट्रॉ, राइस का प्लांट बच जाता है उसको कॉटन स्टॉक हो गया, इसी तरीके से कॉर्न कॉप्स हो गए। जो भी मतलब जो फल था वो निकाल लिया और जो बचा प्लांट है वो सारे सबके बारे में यहाँ पे बताया गया कि वो एज अ biofuel यूज़ हो जाएंगे। 3G biofuels क्या होते हैं? ड्रॉन फ्रॉम इंडस्ट्रियल वेस्ट, कि इंडस्ट्रियल वेस्ट से, वेस्ट से जो, आ, कुछ भी वेस्ट आ रहा है तो उसको biofuel की तरह यूज़ कर सकते हैं। म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट, म्यूनसिपालिटी के अंदर जो सॉलिड वेस्ट आता है जैसे एमसीडी है, उसी तरह की म्यूनसिपालिटी के लिए सॉलिड, उसी, उसी तरह की म्यूनसिपालिटी में कोई सॉलिड वेस्ट आता है तो उसको हम biofuels की तरह यूज़ कर सकते हैं। अब 2G 3G जो biofuels होते हैं उसको क्या बोलते हैं? एडवांस, अ, biofuels बोलते हैं। एंड क्यों बोलेंगे? क्योंकि इनकी जो पावर प्रोड्यूस, पावर जो प्रोड्यूस करेंगे ये ज़्यादा करेंगे 1G biofuel से, ओके, इस वजह से उनको एडवांस बोलेंगे। Next, so this is the graph about performance and the production of biofuels of other countries, of world countries. तो यूनाइटेड स्टेट्स पे 1 पे है, सेकंड पे है ब्राज़ील, थर्ड पे है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया एक टाइम पे टॉप 10 में नहीं था, लेकिन इसकी पॉलिसी बनी थी 2006 के अंदर, 2010 तक वो अप एंड डाउन चलती रही। 2010 के बाद इसने ग्रो होना शुरू करा, फिर धीरे धीरे इसने टॉप 10 के अंदर जगह बनाई, तो उसके बाद धीरे धीरे करके ये थर्ड पोजीशन पे अपने आप को लाया, क्योंकि इसको अपनी, अ, एनर्जी की डिमांड पूरी करनी थी। एज you know कि जो इंडोनेशिया है वो एक हाईली पॉपुलेटेड कंट्री है, तो पॉपुलेटेड कंट्री को अपनी एनर्जी की डिमांड पूरी करनी पड़ती है, तो इसने इन्वायरमेंटली फ्रेंडली तरीके से अपनी एनर्जी की डिमांड पूरी करी biofuels के थ्रू। एंड तो ये एक अप्रिशिएट करना चाहिए कि इंडोनेशिया ने अपनी जगह बनाई टॉप, टॉप 3 कंट्रीज़ के अंदर। एंड यूएस के बारे में हम देख लेते हैं कि यूएस जो है वो क्या यूज़ करता है, कॉर्न को यूटिलाइज करता है फॉर biofuels, मतलब कॉर्न को यानी मक्के को रॉ मटेरियल यूज़ करेगा biofuel के लिए, और उसको वो उगाता भी है स्पेशली फॉर biofuel के लिए उगाता है, उसे खाने के लिए भी उगता है लेकिन biofuel के लिए भी उगता है, ओके। तो this was the, uh, about Biofuel in the world, world में किस तरह से biofuel है, तो ये उस चीज़ के बारे में मैंने आपको बताया। तो this was the video about biofuels and I hope कि आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई होगी, क्योंकि मैंने इसके अंदर ऑलमोस्ट सारे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो कवर कर चुका हूँ इसके अंदर। इसमें से आपके जितने भी क्वेश्चन biofuels के अंदर आते हैं वो आप इस-, इसके थ्रू कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो देखी है तो इससे आप कर पाएंगे। And thank you for watching my videos guys. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। And this is my channel study structure. Thank you guys.